नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Gyan deep hindi चैनल पर। तो आप जैसे कि डिस्प्ले में पढ़ पा रहे हैं कि क्या छः महीने बाद bc Sakhi का जो फ्यूचर है वह नहीं होगा? क्या फ्यूचर है इसमें bc Sakhi में? क्या छः महीने बाद उन्हें कोई सैलरी नहीं मिलेगी? बहुत सारे सवाल आप सभी के कमेंट बॉक्स में लेकर आया हुआ हूँ। आज है संडे, तो बने रहे हमारे चैनल के साथ और आपके सारे उन कमेंट्सों को जो हमारे कमेंट बॉक्स में आए हुए हैं उन सभी का जवाब मिलने वाला है। तो बने रहे हमारे चैनल के साथ। अगर पहली बार जुड़े हैं, नए हैं, तो हमारे इस चैनल को subscribe कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर लें, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की नई इंटरेस्टिंग वीडियो लगातार आपके समक्ष लाता रहता हूं। तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर लें। तो बात करें क्या छः छः महीने बाद bc Sakhi का जो कैरियर है वह ख़त्म हो जाएगा या उनका फ्यूचर कुछ नहीं है, क्या कुछ है इस bc Sakhi में? तो बने रहें। तो एक कमेंट बॉक्स में यह सविता जी कह रही हैं कि सर हमारी सैलरी नहीं आई है, एक भी सैलरी अक्टूबर से काम कर रही हूँ। जी हाँ, आप हौसला बनाए रखें और अपना काम जिस तरह से कर रही हैं उस तरह से करते रहिए। आपकी सैलरी आपके अकाउंट में जल्द ही पहुंचेगी। सरकार बहुत सारी कोशिशें कर रही हैं और जांच के निर्देश दे दिए हैं। तो वहीं पंकज जी कह रहे हैं, पंकज कुमार जी, कि हमारा भी नहीं आया है सर। तो इनका भी यहाँ पर सैलरी को लेकर यह बात कर रहे हैं कि इनकी सैलरी भी नहीं पहुँची है, कितनी महीने की नहीं पहुँची है यह भी इनने अभी तक कंफर्म नहीं किया है। तो वहीं पूजा चहर जी कह रही हैं, क्या छः महीने बाद बीसी सखियों का कोई फ्यूचर नहीं है, उन्हें कुछ भी सैलरी नहीं मिलेगी? जी, छः महीने तक जिस जिस तरह से सरकार ने घोषणा कर रखी है, तो छः महीने तक आपको बता दें कि आपको यहाँ पर चार हज़ार रुपये प्रति महीने के दर से दी जाएगी और उसके बाद आपका जो भी यहाँ पर जितना भी आप महीने में काम करती हैं उसका सारा पैसा कमीशन के तौर पर आपको दिया जाएगा। यानी कि जो कमीशन आपका बनेगा, कमीशन चार्ट के तहत सरकार आपके अकाउंट में, बैंक के तहत आपके अकाउंट में कमीशन यहाँ पर पहुँच जाएगा। तो अगला कमेंट लेकर चलते हैं। सिफा खानम का कहना है कि ये कहती हैं ये सर्टिफिकेट bc Sakhi बनाएंगी या पंचायत सहायक, प्लीज़ कंफर्म बताएं। तो आपको बता दें कि जो सर्टिफिकेट है ग्राम सचिवालय में बनाए जा रहे हैं और जल्द ही आपके गांव में बनाए जाएंगे, जो कि यहां पर पंचायत सहायकों की नियुक्ति कर दी जाएगी और पंचायत सहायक यहां पर इसका सर्टिफिकेट बनाएंगे और बीसी सखियों को भी यहां पर पंचायत भवनों में बैठने की यहां पर अनुमति दे दी गई है और यहां पर बैठकर यह बैंकिंग का सारा काम लोगों का करने वाली है। तो अगला जो कमेंट बॉक्स है उसको लेकर आया हुआ हूँ। तो इसमें जिया नौहर जी कह रहे हैं, क्या यह परमानेंट हो सकती है? यानी कि यह बीसी सखियों की बात कर रहे हैं कि bc Sakhi क्या परमानेंट हो सकती हैं। तो आपको मैं बता दूं कि bc Sakhi अभी तक सरकार ने ऐसी कोई घोषणा नहीं कर रखी है कि इनको bc Sakhi के तौर पर परमानेंट कर दिया जाए। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है तो बहुत ही अच्छी खबर रहेगी आप सभी के लिए, परमानेंट हो भी सकते हैं अगर योगी सरकार जिस तरह से काम कर रही है महिलाओं के उत्थान के लिए। तो वही एक कमेंट नीरज चौरसिया जी लिख रहे हैं, सरकार केवल न्यू घोषणा करती है बस। यानी कि यह कह रहे हैं कि सरकार केवल नई नई ही घोषणा कर रहे हैं और काम यहाँ पर कुछ नहीं कर रहे हैं। तो योगी सरकार ने जिस तरह से महिलाओं के उत्थान और महिलाओं के काम को आगे बढ़ाया है, महिला और बेटियों को, तो इसी तरह से हम आशा करते हैं कि आगे ले जाते रहे। तो जिया नोवर जी कह रहे हैं, क्या यह बीसी परमानेंट हो सकती हैं क्या? जी हाँ, परमानेंट हो सकती हैं, लेकिन सरकार अभी इसमें कोई विचार कर सकती है। अगर कोई नया अपडेट निकलकर सामने आता है तो हम ज़रूर ही आपको यह अपडेट लेकर आएंगे। तो अगला कमेंट्स है आशा देवी का, ये कहती हैं, सॉरी सर, आप लोगों की सैलरी बताए झूठी है, क्योंकि बातें सारी झूठी हैं, क्योंकि कोई भी हमसे खाता खोलना नहीं चाहता है, तो बोल सकते हैं कि क्या करूं, मेरा डिवाइस से कोई भी काम नहीं हो रहा है, तो मैं पैसे कैसे मिलेंगे बताएं, क्योंकि सर कोई भी हमसे सहायता नहीं मिल रही है। यानी कि यह कह रहे हैं कि हमसे कोई भी पैसा नहीं निकाल रहा है। हम लोगों से यही अपील करना चाहते हैं कि लोग bc Sakhi बहनों से पैसा निकालें और उनकी जो bc Sakhi के तहत सैलरी आती है उसको बरकरार रखें। और आपसे भी मैं निवेदन करना चाहता हूं कि आप भी अपना काम पर फोकस करें, क्योंकि जिस तरह से बीसी सखियों को अधिकार दिया गया है, बैंक के वो सारे अधिकार bc Sakhi बहनों को दिए गए हैं, खाता खोलने से लेकर पैसे जमा निकासी के तौर पर। तो आप कंस्टेंट बनाए रखें और आपका ज़रूर ही मैं आशा करता हूं कि आप ज़रूर ही इसमें सफलता को हासिल कर पाएंगी। तो अगला कमेंट से लेकर आए हुए Shri Ram fire free fire love lover की तरफ से यह कमेंट्स आ रहा है। ये कह रहे हैं, सर मैं डिस्ट्रिक्ट मणिपुर से हूँ, ब्लॉक मेरी सैलरी अभी तक नहीं आई है, करहल करहल से हैं और यह कह रहे हैं कि मेरी सैलरी अभी तक नहीं आई है। तो जल्द ही आपके अकाउंट में सरकार ने निर्देश दे दिए हैं, जल्द ही आपका पेमेंट आपके अकाउंट में एक साथ पहुंच जाएगा, यानी कि तीन से चार महीने का जो भी नहीं आया है वह जल्द ही आपके अकाउंट में पहुंच जाएगा। तो अगला कमेंट्स लेकर आया हुआ हूं, आराध्या सिंह का है। तो ये कह रहे हैं सर मेरा भी मानदेय नहीं आया है। तो अपूर्व पंचाल जी कह रहे हैं कि सर ये पिछहत्तर हज़ार माफ़ कर दिया देना चाहिए। जी हाँ, आपने सही कहा, पिछहत्तर हज़ार माफ़ तो कर देना चाहिए, लेकिन सरकार क्या कुछ कर रही है? क्या सरकार अभी इसके बारे में कुछ सोच रही है? यह निर्णय लेना अभी काफ़ी जल्दबाजी होगा, कहना भी जल्दबाजी होगा, लेकिन सरकार की तरफ से ऐसी कोई घोषणा लेकर नहीं आई है। कई सारी वीडियोस में मैंने देखा है कि आपको यहाँ पर अफवाह फैलाई जा रही है कि पिचहत्तर हज़ार माफ़ कर लिया है, लेकिन अभी सरकार ने कोई ऐसी घोषणा नहीं कर रखी है। तो गोस्वामी रेणु जी कह रहे हैं सर मेरा भी सैलरी आठ मंथ का हो गया है और लेकिन एक भी नहीं आई है। तो आपकी भी सैलरी जल्द ही पहुंच जाएगी। तो बने रहें हमारे इस चैनल के साथ, तो जल्द ही आपका जो पेमेंट है वह पहुंचेगा। तुलसी देवी जी कह रहे हैं जितना कमीशन मिलता है उतना किराया लग जाता है, पच्चीस किलोमीटर बैंक है और सभी बैंक पास में है। यानी कि ये कह रहे हैं कि जो इनका बैंक है ये काफ़ी दूर है, इन्हें आने जाने में काफ़ी दिक्कत हो रही है। जितना इनका कमीशन बन रहा है उससे ज़्यादा इनका किराया लग जा रहा है। लेकिन सरकार को भी इसके बारे में सोचना चाहिए, इनकी भी समस्याओं को सोचना चाहिए। तो आशा करता हूं कि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी। सारे कमेंट्स इसी तरह की कमेंट्स में आप सभी के जो महत्वपूर्ण कमेंट्स हैं आप सभी के मैं लगातार हर संडे को लाता रहूँगा। आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, मैं सारे सवालों का जवाब आपको यहाँ पर दे पाऊँगा। अगर कोई छूट गया हो कमेंट्स तो आप प्लीज़ हमें दोबारा से कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरह की नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.